साथ लेकर के देश में भड़म फैला रहे हैं तीन बातें साथ कर देना चाहता हूँ आज देश के अंदर प्रदान मंत्री में साब कर दिया कि MSP था MSP है MSP रहेगा किसानों के लिए दर्वाजा खुला था खुला है खुला रहेगा पार्टा के लिए ये मंडिया थी मंडिया है मंडिया रहेगी किसानों से हमारे कृषिर मंत्री ने साफ साफ कहा है आप जब जहें बार्टा के लिए आएं जो भी संसोधन लेकर के आएंगे उस पर बार्टा होगी और किसानों के हित में अगर लगेगा हम उसे मंजूर करेंगे लेकिन जो कानून है मैं कानून की चर्चा अगर करता हूँ तो चर्चा किसानों के हित के लिए सारी बातों को रखता हूँ आज किसान देश में खरिदारी होते रहा कोई MSP जब से मोदी सरकार आये हैं MSP को 41 परसेंट से 45 परसेंट तक यह हूँ और धान में बिर्दी हुई है 73 परतीशक से उपर दलहन और तिलहन में हुई है ऐसी एस्थिती में ये कहना कि देश के अंदर किशानों को दबादी दारी में भी मैं भी कह रहा था तीन कानून को बदलने की बात कह रहे थे खरीदारी में भी भारत सरकार पिछले के तुलना में अगर 2009 से 2014 में उन्होंने धान और गेहुं के लिए 3.74 लाक करोर रुपे का MSP भुपतान किया और NDA सरकार 14 से 19 के बीच में धान और गेहुं के लिए 8 लाक करोर MSP भुपतान किया दूसरा था कि UPA सरकार 9 से 14 में 1.5 लाक मेट्रिक टंग MSP पर डाल की खरीद की गई जबकि 14 से 19 NDA सरकार ने 112.28 लाक मेट्रिक टंग की खरीद की हम एक तरह खरीद भी बढ़ाये हैं और केवल खरीद भी बढ़ाये नहीं MSP को भी बढ़ाये हैं केवल MSP ही नहीं बढ़ाये बलकि जिन्स पहले डाल नहीं था दलहन, मोटे अनाज सब को उसमें कौवर्ट करने का काम किया है जो लोग भड़ फैला रहे हैं मैं उसे पोछना चाहता हूँ कि आज देश के अंदर कई ऐसे ऐसी संस्था है आज बिहार में उत्तर परदेश में ITC कंपनी कॉंट्रेक्ट फार्मिंग करा रही है उनके अनाज खरीद रहे हैं कॉंट्रेक्ट फार्मिंग का मतलब क्या है उनके उपज को खरीदना है क्या उनके गाय और भैस को ले ले रहा बिहार में आज कॉंट्रेक्ट फार्मिंग के दोड़ा पूरे बिहार में दूद की खरीद हो रही है प्राइबेट अमूल खरीद रहा है बिहार में ITC खरीद रहा है छोटी छोटी कंपनियां खरीद रही है ये कॉंट्रेक्ट फार्डिंग किशानों के आंदनी को बढ़ाने में एक मदद का रास्ता होता है हमने उन रास्तों को खोला है जिसके कारद 10 हजार फार्मर प्रोडिशन कंपनी बनाने का एक लक्ष रखा है उसके लिए लाइभाग है और 6,800 कुछ करोर रूपया हमने उस पर बजट में प्रवधान रखा ये मार्केटिंग का प्रवधान रखा है ये मार्केटिंग आज देश में एक हजार की शंख्यान हो गया आज अप्रिका जैसा देश पूरे दुनिया से जाकर के लोग टेक्नलोजी और इंवेस्टमेंट कर रहे हैं क्या वहां के खिसानों की जमें देजें